We're already working on something together where I'm directing the film and he's in the film. So we will let you know soon.
देख लिया वीडियो, अब सच बताओ कैसा लगा ये अनाउंसमेंट सुन के?
बहुत बढ़िया।
भाई मैं तो फूले नहीं समा रहा हूँ। करण अर्जुन की कसम, जितना हमें सलमान और शाहरुख की जोड़ी स्क्रीन पर देखने में मजा आता है उतना ही इनकी जोड़ी देखने के लिए हम बेकरार रहते हैं। और उसी में ऐसी खबर आना जहां पर अजय देवगन खुद मूवी डायरेक्ट करे, उसमें Akshay kumar हो, भाई साहब।
बहुत मस्त है, है।
भाई देखो कुछ भी बोलो, लेकिन बॉलीवुड में अगर किसी को सही से कमबैक की जरूरत है तो वो है हमारे अक्की पाजी द खिलाड़ी कुमार। भाई साहब इनका कमबैक देखने के लिए हमें बेकरार। पिछले चार पांच साल से बंदा लगातार फिल्में बना रहा है, आपने भी नोटिस किया होगा, मजाले कोई एक भी हिट हो। भाई प्रॉब्लम ये नहीं कि उनकी पिक्चरें फ्लॉप हो रही है, प्रॉब्लम ये कि उनकी बुरी फिल्मों की वजह से अच्छी फिल्में भी फ्लॉप हो रही है। मतलब लोग ऐसा सोच रहे हैं कि Akshay kumar तो बार बार आ रहा है, लगातार आ रहा है, इसमें भी क्या खासी होगा, क्यों देखे। खैर हम उस पर नहीं जाएंगे क्योंकि अक्की पाजी ने अपने इसके का प्रायश्चित करने के लिए दो हजार पच्चीस को बनाया है खास। और अक्की पाजी कमबैक कर रहे हैं अपनी नॉस्टैल्जिक कॉमेडी के साथ। ग्यारह फिल्में आने वाली है उनकी टोटली, और उसमें से दो को छोड़ दे तो बाकी सारी कॉमेडी है। जहां हम ये भी बात करेंगे उनकी बारहवीं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फिल्म थी वो कैंसिल क्यों हो गई, और राउडी राठौर टू को लेकर बहुत बड़ी बैड न्यूज है। तो दो हज़ार पच्चीस में उनकी सबसे पहली फिल्म आएगी Sky force, जो कि एक वॉर बेस्ड मूवी होने वाली है, जो कि नाइनटीन सिक्सटी फाइव में पाकिस्तान की तरफ से सरगोधा अटैक जो हुआ था उसके ऊपर मुंहतोड़ जवाब देने के लिए भारत की तरफ से फर्स्ट डेडलीस्ट एयर स्ट्राइक की गई थी। अब इसको डायरेक्ट कर रहे हैं कोई नए डायरेक्टर जिनका नाम है अभिषेक अमिताभ बच्चन, आ, नहीं अभिषेक अनिल कपूर, यस, एंड संदीप केवलानी, क्योंकि अपने अक्षय पाजी हमेशा नए डायरेक्टर्स को ही चांस देते हैं। वैसे संदीप केवलानी ने पहले अजय देवगन के साथ काम किया हुआ है रनवे थर्टी फोर एंड भोला की स्टोरी इन्होंने लिखी थी। वैसे अक्षय पाजी का प्लान है इस मूवी को रिलीज करने का चौबीस जनवरी दो हजार पच्चीस रिपब्लिक डे के टाइम पर। अब देखते हैं क्या कमाल मचाएगी, क्योंकि नाम सुनने पर तो उतना अट्रैक्शन नहीं फील हो रहा है कि मैं थिएटर में जाकर इसको देखूं, लेकिन एक मूवी ऐसी आ रही है जिसको मैं देखूंगा ही देखूंगा क्योंकि नॉस्टैल्जिया की कसम है। जॉली एल बी थ्री की बात हो रही है, जो लीगल ब्लैक कॉमेडी ड्रामा होने वाली है। लॉयर्स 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 खेलेंगे, भाई साहब मजा आएगा, क्योंकि इस बार दो जगदीश्वर मिश्रा आएंगे। हाँ, जगदीश मिश्रा और जगदीश त्यागी। जॉली एलएलबी वन और टू दोनों से मिक्सचर बनाकर सुभाष कपूर ने यहाँ पर पेश किया है। भाई साहब इन दोनों को भी पहले इन्होंने डायरेक्ट किया है, और जिस तरीके से लास्ट दो फिल्में सफल थी इस पर भी मेरे को पूरी उम्मीद है क्योंकि डायरेक्टर वो है। इसकी शूटिंग पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है और ये पोस्ट प्रोडक्शन में चल रही है और ये रिलीज होने वाली है दस अप्रैल दो हजार पच्चीस को। इसका बिगेस्ट क्लैश होने वाला है प्रभास के राजा साहब के साथ। अगली पिक्चर वो है जिसमें फिर से Akshay kumar हमें लॉयर बनते हुए नजर आएंगे। पिक्चर का नाम रहेगा शंकरा और ये अनटोल्ड स्टोरी रहेगी सी शंकर नायर। वैसे सी शंकर नायर वही लॉयर थे जिन्होंने फाइट की थी ब्रिटिश राज के खिलाफ अपने लॉ के थ्रू, कुछ एटीन सेंचुरी के थे I think, और आजादी में उनका भी बहुत बड़ा हाथ है और इनकी कहानी पब्लिक तक आनी चाहिए। अब ये कब रिलीज होगी एग्जैक्टली नहीं पता है, लेकिन बोल तो रहे कि मार्च, पता नहीं कब कैसे आएगी, जीरो प्रमोशंस। चलो तो अब बारी आई है तुम्हारा जंगल में welcome करने की। हमें उसी फिल्म की बात कर रहा हूँ, आधा बॉलीवुड है जिसकी कास्ट, लेकिन डायरेक्टर एकदम बकवास, Ahmed Khan, I mean Khan. वैसे जिस हिसाब की फिल्में बनाता है उस हिसाब से खान ही ठीक है।
सही पकड़े हैं।
अब इससे ज्यादा कुछ समझ नहीं आ रहा है, बस इसका हाल टोटल धमाल जैसा ना हो, क्योंकि ये बन रही है ऑलमोस्ट 250 सीआर के बजट में, जिसमें से 90 सीआर तो अक्षय पाजी के। और ये कब रिलीज होगी अभी तो कुछ खबर नहीं है, लेकिन बोल तो रहे कि जून तक हो जाएगी। लेकिन भाई सच बोलूं, जिस तरीके से Ahmed Khan ने कास्ट को चूज किया है, नंबर एक कास्ट है भाई, तो इतना ही बोलना चाहूंगा, हमको आवारा पागल दीवाना वाला मजा चाहिए।
ये करेक्ट लड़का है इस घर में।
अब बात करते हैं उस मूवी की जिसके पिछले दो पार्ट मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आए थे, लेकिन फिर भी वो फिल्म सीरीज है बहुत ही कूल, नाम है उसका हाउसफुल। भाई सच में यार हाउसफुल 3 एंड 4 मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आया, क्योंकि फरहाद और उसके सामने ने इसको पूरी तरीके से घान करके रखा था। यार कभी कभी ना मेरे को बिलीव नहीं होता हाउसफुल 1 और 2 को साजिद खान ने डायरेक्ट किया था।
What?
यस, मेरा भी रिएक्शन ऐसा ही था। हाँ वही साजिद खान जिसने हिम्मत वाला को बुजदिल बनाया। हाँ वही साजिद खान जो फराह खान का हमशक्ल लगता है। आई मीन हमशक्ल भी तो उसी ने बनाई थी ना, लेकिन पता नहीं क्यों मीटू के बाद बंदे का टिट्टू ही टूट गया और ये अभी रिसेंटली बिग बॉस में नजर आया था एकदम डिप्रेशन वाली हालत में। अब हाउसफुल की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इस सीरीज की पांचवी फिल्म आ रही है Housefull 5 और ये रिलीज हो रही है 6 जून 2025 को। इस पर मेरे को थोड़ा सा भरोसा है क्योंकि इसके डायरेक्टर चेंज हो चुके हैं। तरुण मनसुखानी इसको डायरेक्ट करने वाले हैं, जिन्होंने लास्ट टाइम दोस्ताना को डायरेक्ट किया था। और इसमें भी द ओजी कास्ट है, अक्षय, रितेश, अभिषेक भी है इसमें, जैकलिन, नोरा फतेही और देखते कौन कौन है कमीने। अब बात करते हैं उस मूवी की जिसकी जोड़ी का हमें था 17 साल से इंतजार। भाई साहब ये वही जोड़ी है जिन्होंने लास्ट टाइम बनाई थी भूल भुलैया, खट्टा मिट्ठा, हेरा फेरी और सबको भागम भाग का मजा दिया था दे दनादन। मैं बात कर रहा हूँ priyadarshan और Akshay kumar की जोड़ी की। इन्होंने अभी रिसेंटली एक मूवी का अनाउंसमेंट किया है, नाम है भूत बंगला और ये एक होने वाली horror comedy movie like Bhool Bhulaiyaa, क्योंकि इसमें सिर्फ Akshay kumar नहीं बल्कि ओजी सपोर्टिंग रोल भी दिखने वाले Paresh Rawal, Asrani, Johnny Lever and Rajpal Yadav, जो अभी चल रही है प्री प्रोडक्शन में, मे बी रिलीज होगी 2026 के स्टार्टिंग में।
ये क्या बात करता है यार?
इसी की तरह एक और गुड न्यूज सामने आ रही है, Bhagam bhag 2 आ रही है। भाई साहब नॉस्टैल्जिया का मतलब तड़का। जी हाँ, Akshay kumar ने शेमारू की तरफ से राइट्स खरीद लिए इसके सीक्वल के और ये मूवी बन रही है with the OG trio Akshay Kumar, Paresh Rawal and Govinda. भाई यार कुछ भी कहो, लेकिन जितना एक्साइटेड हम हेरा फेरी के ट्रायो के लिए थे उतना ही एक्साइटेड इसके ट्रायो के लिए है। ये तो पक्का कि Bhagam bhag 2 आएगी, अभी ये राइटिंग स्टेज में है, लेकिन कब स्टार्ट होकर कब खत्म हो गया अभी तो कुछ खबर नहीं है, लेकिन आएगी जरूर। एंड उसी के साथ खबर ये भी आ रही है कि Hera Pheri 3 बहुत ही जल्द देखने को मिल सकती है, क्योंकि इसके जो प्रोड्यूसर है फिरोज नाडियाडवाला, उन्होंने अपना कर्जा फिट्टूस कर दिया है और कोर्ट की तरफ से इसको बनाने के राइट्स उनको मिल चुके हैं। तो भाई ये वाला ट्रायो भी हमें पर्दे पर बहुत ही जल्द नजर आ सकता है। लेकिन अभी जो रिसेंटली नजर आए थे वो लोग, जिनको साथ में देखने के बाद पूरा का पूरा सोशल मीडिया हिल गया और सब लोग बोलने लगे कि यार Hera Pheri 3 आ रही है, मतलब इन लोगों ने शूटिंग स्टार्ट कर दी इसलिए साथ में नजर आ रहे, इंक्लूडिंग मैं भी ऐसा ही बोल रहा था वीडियो में। लेकिन सुनील शेट्टी ने क्लियर किया कि हम हेरा फेरी करने के लिए नहीं बल्कि sixteen Akshay Kumar international kudos tournament के लिए सूरत जा रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि Hera Pheri 3 नहीं आने वाली है, अब तो पक्का आने वाली है क्योंकि राइट्स मिल चुके हैं। अब लास्ट में बात करते हैं उस मूवी की जिसके लिए हम ऐसे दिल खोल के बैठे, भाई साहब आ जाओ आ जाओ और बोलो।
Don't angry me.
जी भाई मैं बात कर रहा हूँ राउडी राठौर की, जो 2012 की वन ऑफ द ब्लॉकबस्टर थी। उसका सीक्वल राउडी राठौर 2 आने वाला है, लेकिन एक बैड न्यूज के साथ बताया जा रहा है कि इसकी कास्ट चेंज होने वाली है।
हैं? ये क्या सुन रहा हूँ मैं?
मतलब Akshay kumar इसमें नजर नहीं आएंगे बल्कि सिद्धार्थ मल्होत्रा आएंगे, उनके साथ सपोर्टिंग कास्ट में कोई और और रहेगा। भाई क्यों? जहां राउडी राठौर रीमेक थी तेलुगु फिल्म विक्रमार्कुडू की, मतलब उसको लिखा था के वी विजेंद्र प्रसाद ने, जो एस राजामौली की बापूजी है। और बताया जा रहा है कि राउडी राठौर 2 की स्टोरी भी वही लिख चुके हैं और इसको डायरेक्ट करने वाले हैं नन अदर दैन अनीस बाज़मी। भाई लाजमी लाजमी तुम इनको ले लो डायरेक्ट करने के लिए वेलकम जैसी सीरीज और भूल भुलैया 3-4 हजार, लेकिन राउडी राठौर 2 क्यों?
मेरे साथ अन्याय हुआ है।
हाँ मैं जानता हूं राधे एंड दबंग 3 के बाद द रीमेक किंग प्रभुदेवा को हमें गाली देने का हक है, लेकिन फिर भी क्या मेकर्स को इन पर शक है?
I don't know.
Anyway, जिस तरीके से अक्षय पाजी ने सिंघम अगेन में अपना केमियो देकर चार चांद लगा दे, उस तरीके से कन्नप्पा में आठ चांद लगाने आ रहे भगवान भोलेनाथ के अवतार में, जिनके दूत नजर आ रहे प्रभास। और ये मूवी नहीं होने वाली है कुछ भी खास, क्योंकि इसका टीजर है बकवास। वैसे Akshay kumar की एक और पिक्चर आने वाली थी जो शेल्व हो चुकी है अभी, जिसका नाम रखा गया था गोरखा, जिन्होंने 2021 में इसको साइन करके रखा था और इसको प्रोड्यूस करने वाले थे आनंद एल राय, जो कि गोरखा की कहानी थी, लेकिन पता नहीं क्यों क्या हो गया, ये मूवी अब बंद हो चुकी है। ऐसे ही और भी स्टार्स की अपकमिंग मूवीज पर मैं वीडियो लेकर आऊंगा। ये रहा प्रभास का वैसे वीडियो और ये रहा रणबीर कपूर का वीडियो, जाकर जरूर देखना, नहीं देखा है तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। वीडियो बहुत ही अच्छा है, जाकर देखो। मिलता हूं अगली वीडियो में, मैं हूं अजय कुमार, बाय।